रिलायंस ने कल ही किया है एक बड़ा अनाउंसमेंट और देखते हैं इस पे हम लोग क्या नजरिया अपना बना सकते हैं और आने वाले दिनों में इसका क्या इफेक्ट हमें रिलायंस के ऊपर आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो सबसे पहले बिना किसी देरी के इस क्विक अपडेट को स्टार्ट करते हैं। Welcome to Investographer, मेरा नाम है अंकित एंड वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से लाइक का बटन दबा दो एंड कमेंट सेक्शन के अंदर वी आर द इन्वेस्टोग्राफर्स लिख दो। सीधा हम लोग आ जाते हैं अपडेट के ऊपर। अपडेट की अगर हम लोग बात करें तो रिलायंस ने एक बेसिकली अनाउंसमेंट किया है कि वो डीमर्ज करने वाले हैं जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के बिजनेस को। अब काफी जगहों पे अगर आप देखो तो रूमर्स इस तरह की आ सकती है, शायद मार्केट में इस तरह की न्यूज फैलाने की कोशिश करी जा सकती है आने वाले दिनों में कि रिलायंस में से जियो को डीमर्ज किया जा रहा है। और इसीलिए मैंने सोचा कि ये अपडेट वीडियो जब मैं रिलायंस के आ, कल जो मीडिया Updates आए हैं, मीडिया अनाउंसमेंट्स आए हैं, उनको गो थ्रू कर रहा था, तो मैंने सोचा कि शायद ये एक कंफ्यूजन का पॉइंट बन सकता है, शायद हो सकता है कि ऑपरेटर्स या मार्केट के कुछ मैनिपुलेटर्स इस तरह की न्यूज फैलाने की कोशिश करें। तो इसके लिए मैंने सोचा कि हम लोग इन्वेस्टोग्राफर्स के लिए स्पेशली कोशिश करते हैं कि एक अपडेट वीडियो बनाएं ताकि हम क्लैरिफाई करें कि जो ये अनाउंसमेंट आया है ये एग्जैक्टली क्या आया है। अगर हम बात करें अनाउंसमेंट की तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो जो इसका टाइटल है कि Reliance Industry to demerge financial services undertaking and list Jio financial services. तो आपको एक चीज समझनी है कि जो जियो का मोबाइल वाला बिजनेस है, जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर वाला बिजनेस है, डेटा वाला जो बिजनेस है, वो डीमर्ज नहीं हो रहा है। जियो का जो टेलीकॉम वाला बिजनेस है वो डीमर्ज नहीं हो रहा है। एक रिलायंस का बहुत छोटा सा पार्ट जो फाइनेंशियल सर्विसेज वाला पार्ट है वो डीमर्ज हो रहा है। अगर हम इसकी डिटेल्स देखें कि ये डीमर्ज किस तरीके से हो रहा है, जो बिजनेस डीमर्ज हो रहा है वो करता क्या है और जो लोग रिलायंस के शेयर होल्डर्स हैं उनको किस रेशियो में इसके अंदर शेयर्स मिलने वाले हैं। तो अगर इसी अनाउंसमेंट के अंदर हम आगे जाकर के देखें तो जो मेन की पॉइंट है इसके अंदर वो मैं आपके लिए हाईलाइट कर देता हूं। रिलायंस के जो शेयर होल्डर्स हैं उनको एक equity share Jio financial services का मिलने वाला है पर रिलायंस के वन शेयर। यानी अगर आपके पास रिलायंस इंडस्ट्री का एक शेयर है तो रिलायंस का जो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज लिस्ट होने वाला है डीमर्ज होके, उसका भी आपको एक इक्विटी शेयर मिलेगा। यानी जो आपका रेशियो है वो वन इस टू वन का रेशियो आपको मिलेगा। इसी के साथ अगर हम बात करें तो कॉर्पोरेट और capital structure to enable RIL share holder participation in an exponential growth business. तो ऑब्वियसली क्योंकि कंपनी अपनी तरफ से अनाउंसमेंट कर रही है तो वो कभी भी ऐसा नहीं बोलेगी कि एक बुरी चीज है या फिर इसमें ग्रोथ उतनी नहीं हो सकती या फिर ये एक अच्छा आइडिया नहीं है। तो उन्होंने ये बेसिकली एक काइंड ऑफ आप कह सकते हो कि पॉजिटिव स्टेटमेंट लिखा है साथ में कि वो इस तरह का जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं वो इसलिए बना रहे हैं कि ताकि जो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज का बिजनेस है उसके अंदर लोग पार्टिसिपेट कर सकें, और वो ऐसा कहना चाह रहे हैं कि उसके अंदर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो सकती है, जो कि ऑब्वियसली कोई भी बिजनेसमैन अपने कंपनी के लिए कहेगा। ये कोई अलग चीज नहीं है, ये कोई एक्सेप्शनल चीज नहीं है। इसी के साथ अगर हम बात करें तो Jio financial services to build large digital digital fintech platform for all Indians. तो बेसिकली ये ऐसा इंडिकेट कर रहे हैं कि जो इसको ये सेपरेटली लिस्ट कर रहे हैं जियो फाइनेंशियल सर्विसेज को, इनका प्लान है कि एक काफी बड़ा फिनटेक प्लेटफॉर्म बनाया जाए। अब फिनटेक प्लेटफॉर्म के अंदर बहुत सारी चीजें आ सकती है, कोई आपका पेमेंट का ऐप आ सकता है, हो सकता है कि आपका ब्रोकिंग के बिजनेस के अंदर ये लोग एंटर करें, हो सकता है एसेट मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के बिजनेस के अंदर ये लोग एंटर करें। तो इसमें काफी सारी चीजें हो सकती है और उनका प्लान है कि वो जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के थ्रू ये जो इंडस्ट्री इस टाइम पे मार्केट में ग्रो कर रही है, चाहे वो पेमेंट प्रोवाइडर्स हो जाएं, चाहे वो ब्रोकिंग इंडस्ट्री हो, चाहे वो एसेट मैनेजमेंट इंडस्ट्री हो, हो सकता है, अ, जियो की तरफ से, जियो फाइनेंशियल सर्विसेज की तरफ से हमें शायद, अ, म्यूचुअल फंड्स आते हुए दिखें, शायद हमें ईटीएफ आते हुए दिखाई दें। ऑल्दो अभी ऐसा कुछ भी क्लियर नहीं है कि एग्जैक्टली वो क्या करेंगे, उन्होंने एग्जैक्ट वर्ड्स या एग्जैक्ट लाइंस अभी नहीं दी है कि एग्जैक्टली वो क्या करने वाले हैं, बट कहीं ना कहीं फिनटेक, अ, स्पेस के अंदर वो प्ले कर रहे हैं। इसी के साथ, अ, मुझे जो पर्सनली लगता है कि सबसे ज्यादा उनका शायद जिस चीज को लेकर के नजर होगी वो माइक्रो लेंडिंग के बिजनेस के अंदर हो सकती है, यानी जो आपकी बाय नाउ पे लेटर वाली स्कीम्स होती है, आपके जो ई एम आईज वाली स्कीम होती है, मुझे पर्सनली लगता है कि वो सबसे ज्यादा उसी को टारगेट करने की कोशिश करेंगे। जो आपके छोटे मोटे माइक्रो लोन्स होते हैं हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार के, जैसे आपने देखा होगा अलग अलग जो प्रोवाइडर्स हैं, अमेजॉन पे हो गया, अ, पेटीएम पोस्टपेड हो गया, इस तरह के जो अलग अलग प्रोवाइडर्स होते हैं वो आपको छोटी मोटी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, अ, छोटे मोटे क्रेडिट प्रोवाइड करते हैं ताकि आप उससे अपना बाय नाउ पे लेटर या ई एम आई टाइप की स्कीम यूज कर सकते हो। अ, इसी के साथ उन्होंने कहा है कि मल्टीपल ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज है फाइनेंशियल सर्विसेज में, यानी वो कह रहे हैं कि हम फाइनेंशियल सर्विसेज की जो अलग-अलग फील्ड्स है, अलग-अलग वर्टिकल्स है, उनको वो अप्रोच करने की कोशिश करेंगे। वो फाइनेंशियल सर्विसेज के बिजनेस में काफी अच्छे से इंटरेस्टेड दिख रहे हैं इस टाइम पे। इसी के साथ अगर हम बात करें कि दूसरी उन्होंने क्या चीजें यहाँ पे बोली है, तो अगेन वही चीज बोली है कि वन इस टू वन का रेशियो आपको मिलेगा। इसी के साथ आगे अगर हम कुछ पॉइंट्स देखें तो इन्होंने इसके अंदर फोकस किया है, इन्होंने बोला है कि through scheme J S F, J F S L यानी Jio financial services limited, uh, will acquire liquid assets, यानी वो ऐसे, uh, लिक्विड एसेट्स को अक्वायर करेंगे ताकि वो प्रोवाइड एडिक्वेट रेगुलेटरी कैपिटल, यानी वो अपनी कैपिटल मेंटेन कर पाए ताकि वो लैंडिंग टू कंज्यूमर मर्चेंट्स कर पाए। जिस चीज पे मैं आपको फोकस करने के लिए बोल रहा था कि माइक्रो लेंडिंग, चाहे वो कंज्यूमर्स के लिए हो, चाहे वो छोटे मर्चेंट्स को वो साइन अप करें अपने प्लेटफॉर्म के अंदर, उस तरह की चीजें वो कर सकते हैं। Incubate other financial services verticals, यानी सिर्फ वो इस लेंडिंग के बिजनेस पे ही फोकस नहीं करने वाले, वो इंश्योरेंस के अंदर, वो पेमेंट्स प्लेटफॉर्म के अंदर, डिजिटल ब्रोकिंग के अंदर, एसेट मैनेजमेंट, इन सारी चीजों पे फोकस करने वाले हैं। तो इंश्योरेंस यानी कि वो आपको हेल्थ इंश्योरेंस और वो सारी चीजें डिजिटली प्रोवाइड करेंगे। पेमेंट्स यानी बेसिकली आपके यूपीआई पेमेंट्स वगैरह का भी शायद वो एक प्लेटफॉर्म सही से लॉन्च करें। ऑलरेडी आई गेस है जियो का, बट वो उसको और ज्यादा प्रमोट करने की कोशिश करें। डिजिटल ब्रोकिंग, जैसा कि हमने देखा है डिस्काउंट ब्रोकिंग डिजिटल ब्रोकर्स ने काफी ज्यादा ग्रो किया है रिसेंटली, तो शायद वो भी उसमें कदम रखने की कोशिश करें। हालांकि ये काफी ज्यादा कॉम्पिटिटिव फील्ड हो सकती है और ये काफी ज्यादा डाइसी सिचुएशन हो सकती है कि ब्रोकिंग के बिजनेस में क्या वो सक्सेसफुल हो पाते हैं या नहीं। रही बात एसेट मैनेजमेंट की, तो जैसा कि मैंने बोला, हो सकता है वो अपने म्यूचुअल फंड्स या ईटीएफ्स भी लॉन्च करने के लिए देख सकते हैं। इसी के साथ उन्होंने बोला कि for at least next three years, यानी कम से कम आने वाले तीन साल तक जितने भी बिजनेस ऑपरेशंस वो करने का प्लान कर रहे हैं उसके regulatory licenses for the key business are in place, यानी जितनी भी चीज़ों को वो प्लान कर रहे हैं कम से कम आने वाले तीन साल तक उनका प्लान रेडी है। उनको जो रिक्वायरमेंट्स होती है रेगुलेटरी लाइसेंस की, जो रेगुलेशंस उनको फॉलो करने होते हैं, वो सारी चीज़ें इन प्लेस है, वो सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से है उनके पास। तो इसी के साथ ये एक छोटा सा अपडेट था रिलायंस के ऊपर। इसी के साथ अगर मैं आपको एक चीज़ और इसमें बताने की कोशिश करूं तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये कोई बहुत बड़ा रिलायंस का पार्ट फिलहाल के लिए नहीं है, तो आपको इसको, इसको लेकर के बहुत ज़्यादा एक्साइटेड नहीं होना है। अगर हम इसका रेवेन्यू की बात करें तो 1387 करोड़ यानी लगभग 1400 करोड़ का ही रेवेन्यू है इस बिजनेस का, जो कि अगर आप ध्यान से देखो तो 0.3% ऑफ टोटल टर्नओवर है रिलायंस का, यानी सिर्फ और सिर्फ 0.3% बिजनेस है वो रिलायंस इंडस्ट्रीज का। तो कोई बहुत बड़ा डीमर्जर नहीं है, कोई बहुत बड़ी कंपनी डीमर्ज नहीं हो रही है। एंड मुझे पर्सनली लगता है शायद ये एक रीस्ट्रक्चरिंग या फिर शायद कुछ रेगुलेशंस के तहत इनको ये ऐसा करना पड़ रहा है, बट कहीं ना कहीं ये हमें ये इंडिकेशन भी दिखाता है कि जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है वो डीमर्जर्स को भी शायद अब आगे आने वाले टाइम में अप्रोच कर सकती है। शायद आने, आगे आने वाले टाइम पे रीस्ट्रक्चरिंग हमें रिलायंस में देखने को मिल सकती है। एंड जिस तरह से टाटा या अदानी के ग्रुप्स की अलग अलग कंपनी सेपरेटली लिस्टेड है, शायद आने वाले फ्यूचर में रिलायंस में भी हमें रिलायंस के इंडिविजुअल बिजनेसेस सेपरेटली लिस्टेड देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ कमेंट सेक्शन में आप लोगों को मुझे जल्दी से ये बताना है कि रिलायंस के अगर सारे बिजनेस सेपरेटली लिस्ट हो जाते हैं, यानी जियो, रिलायंस रिटेल, अलग अलग बिजनेसेस, रिलायंस ग्रीन एनर्जी अलग अलग सेपरेटली लिस्ट हो जाते हैं, तो आप लोग पर्सनली किस रिलायंस के बिजनेस में सबसे ज्यादा इंटरेस्टेड हो इन्वेस्ट करने के लिए? ठीक है, यही था आज का अपडेट। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि मैंने सोचा शायद इसको लेकर के रूमर्स या मिसकम्युनिकेशन फैल सकता है मार्केट में, तो एटलीस्ट जो हमारा Investographer फैमिली है वो इसको लेकर के पूरी तरीके से क्लियर रहे। आज की वीडियो इतनी थी, फिर मिलेंगे ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए thank you. अगर लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए। इस तरह के वीडियोस हम बनाते रहते हैं, साथ ही साथ डेली हमारे लाइव सेशंस होते रहते हैं। और एडवांस में वापस से सबको हैप्पी दिवाली। आज का वीडियो इतना ही था, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.